सर मैं बार बार प्रयास कर रहा हूं, मैं सफल नहीं हो रहा हूं। हे पार्थ, हे सव्यसाची, हे गांडीव, हे गुडाकेश, हे धनंजय, क्या कह रहे हो? भावनाओं में बह रहे हो। देखो बेटा, सफलता के अपने कुछ नियम है। सर क्या नियम है? देखो, हर व्यक्ति सफल हो यह तो कोई जरूरी नहीं, जरूरी हो ही नहीं सकता, लेकिन सफलता जाती हर व्यक्ति के पास है, मौका हर व्यक्ति को देती है। मेहनत करने वाले को कभी ना कभी ऊपर वाला एक बार जरूर मेहरबान होता है उसके ऊपर। आपको एक बार सफलता मिलेगी, उसके बाद में आपकी मेहनत के आधार पे उस सफलता पे आप टिक पाओगे। सर उदाहरण बताओ, समझे नहीं हम। देखो, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जैसे हिमेश रेशमिया का एक गाना वायरल हुआ था झलक दिखला जा, वो एक ही गाना हुआ था उनका सबसे ज्यादा वायरल। कुमार विश्वास बहुत बड़े कवि है आज, उनका एक गीत वायरल हुआ था, कोई दीवाना कहता है कोई पागल समझता है, मगर धरती की बेचैनी तो सिर्फ बादल समझता है। धोनी की भी एक बड़ी अच्छी पारी खेली थी उन्होंने, मैं ये नहीं कहता कि उन्होंने और नो खेली, लेकिन एक पारी उन्होंने बहुत अच्छी खेली। अभी एक हरियाणा की एक बच्ची थी जिसका बहुत अभी दो तीन साल पहले गाना वायरल हुआ था, बता मेरे यार सुदामा रे। और बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो एक चुनाव में जीतते हैं। अब क्या इन गायकारों ने जो गीत गाए, क्या उनके वो पहले गीत थे, पहले ही वायरल हो गए? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। पता नहीं कितने गीत उन्होंने गाए होंगे तब एक वायरल हुआ होगा। अब आपको भी ऐसा ही आपके साथ, अगर आप मान लो यूट्यूब चैनल पे आप मेहनत कर रहे हो, हर वीडियो के अंदर उतने ही व्यू आए कोई जरूरी नहीं है। आप वीडियो डालते जाओ डालते जाओ, एक दिन ऊपर वाला आपके ऊपर ऐसा मेहरबान होगा कि एक ऐसा वीडियो वायरल हो जाएगा आपका जिसके ऊपर 10, 20, 30 लाख व्यू भी हो सकते हैं, वो आपको सफलता दिला देगा। अब बात है सफलता की अपनी एक विशेषता है। जितने भी गायकार नाम लिए उनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो पिछड़ गए, बहुत सारे ऐसे जिनके आज बहुत बड़े नाम हैं। अब सफलता का अपना नियम है कि सफलता हमेशा योग्य व्यक्ति की तलाश करती है। जिस दिन उसे सही व्यक्ति, सही योग्य व्यक्ति मिल गया है, उसी दिन उसके पास आके बैठ जाती है। फिर उससे पीछा छुड़ाने की कोशिश करो तो भी छूटती नहीं, वो हर बार सफल होता जाता है। लेकिन किस्मत सिर्फ एक बार काम करेगी। आप पेपर देते रहो देते रहो, किसी ना किसी पेपर में आपका कहीं ना कहीं छोटी सी जगह सिलेक्शन हो गया। अब अगर आप योग्य हो तो उसे एक सफलता के आधार पर आप बहुत सारी ऊंचाइयां छू सकते हो। अगर आप अयोग्य हो तो बहुत सारे ऐसे फिल्म एक्टर जिनकी एक फिल्म हिट हुई और वो बहुत बड़े बड़े बन गई। बहुत सारे ऐसे एक्टर हैं जो इनकी एक फिल्म हिट भी हुई लेकिन आगे की फिल्मों में वो फ्लॉप हो गई। क्यों? क्योंकि सफलता जो है सफल व्यक्ति के पास ही टिक पाती है। कोशिश और मौका सबको देती है वो, इसलिए कोशिश करते रहो, कभी ना कभी तुम्हें जिस दिन सफलता मिले। और तुम, मैं ऐसे हजारों दुकानों, हजारों लोगों, हजारों होटल मालिकों या फिर कोचिंगों के, कॉलेज के ऐसे नाम बता दूं जिन्होंने बहुत अच्छी सफलता हासिल की और थोड़े दिनों बाद ही उनका पतन हो गया। क्यों? क्योंकि अगर वो सफल व्यक्ति के पास ही टिक पाती है सफलता, अयोग्य व्यक्ति के पास टिकती नहीं है। कहते हैं कि पद पाहे काहे मद ना होई, प्रभुता पाए काहे मद ना होई। पैसा और प्रसिद्धि हर कोई पचा नहीं पाता है। जो नहीं पचा पाएगा उसका पतन हो जाएगा, और जो इन चीजों को पचा लेगा वो आगे निकल जाएगा। तो कोशिश करते रहो, एग्जाम जितने भी आए उनमें देते रहो, एक एग्जाम में तुम्हारी किस्मत काम करेगी और उसके आधार पे तुम कहीं भी पहुंच सकते हो। यूट्यूब पे मेहनत कर रहे हो तो करते जाओ, करते जाओ, हर कोई भी, हर वीडियो। अब ये गायकार जितने भी मैंने नाम बताए, अगर वो ये सोचते हैं कि मेरा हर गाना उसी तरीके से वायरल हो, नहीं, हो ही नहीं सकता। ऐसा सोचना ही गलत है, पाप है ऐसा सोचना ही। मेरे जैसे एक वीडियो बहुत वायरल हुआ था, अब मैं सोचता हूँ मेरा हर वीडियो ऐसे हो ही नहीं सकता यार कभी। हाँ, उसके आधार पे मैं मेहनत करके जहां पहुंचना वहां पहुंच सकता हूं, लेकिन ये नहीं कि मेरा हर वीडियो नहीं होगा। आप भी अगर यूट्यूब पे मेहनत कर रहे हो तो आपका हर वीडियो कभी वायरल नहीं होगा, हर वीडियो पे उतने व्यू नहीं आ सकते। तुम अगर चाहते हो कि हर एग्जाम में मैं पास होता जाऊं, पास होता, ऐसा हो ही नहीं सकता। एक एग्जाम में होगे, उसके बाद अगर तुम योग्य व्यक्ति हो तो तुम्हें सफलता मिलती है। जो सफल हो गए हैं उन्हें फिर सफलता की ऐसी लत लगती है कि वो फिर हर हम एग्जाम में ही सफल होते जाते हैं। तो चिंता मत करिए, लगे रहिए। चलो शुरू करते हैं अपने जो नवरत्न पढ़ रहे थे वो।